Good afternoon everyone मैं M S Ali from Saran Bihar and you are watching Miracle Unique classes. आज मैं ले आया हूँ आपके लिए एक फिर से छोटी सी वीडियो। आपने कहावत सुनी होगी, देखने में छोटा पर घाव करे गंभीर, या दूसरे शब्दों में स्थानीय भाषा में कह सकते हो, देखने में छोटा पर घाव करे मोटा। सो आज की वीडियो तो ऐसे बहुत छोटी है, लेकिन इसका कॉन्सेप्ट बहुत ही बड़ा है। अक्सर आप लोगों को welcome, you are welcome, it's okay, that's okay जैसे शब्दों का इस्तेमाल करते हुए आप सुनते हो। क्या आपको पता है कि कब किसके साथ हमें क्या कहना चाहिए? वैसे थैंक यू के तो बहुत सारे रिप्लाइज़ हैं जो कि मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, लेकिन उनमें कुछ बातों का ध्यान रखना भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो इनफॉर्मल होते हैं, जो इनफॉर्मली इस्तेमाल किए जाते हैं और सबके साथ वैसे शब्दों का इस्तेमाल हम नहीं कर सकते हैं। और ठीक इसकी दूसरी तरफ देखा जाए तो कुछ ऐसे भी शब्द होते हैं जो फॉर्मल होते हैं और उनका इस्तेमाल भी हम फॉर्मल तरीके से ही करते हैं। तो ये जानना बहुत ही ज़रूरी है कि कब हम फॉर्मल शब्दों का इस्तेमाल करें और कब इनफॉर्मल। सबसे पहले मैं आपको हिंदी बता दूँ कि फॉर्मल की हिंदी होती है औपचारिक और इनफॉर्मल की हिंदी होती है अनौपचारिक। इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है, जो फ़र्क है, वो मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले चीज़ कि फॉर्मल यानी औपचारिक, जो कि काफ़ी इज़्ज़त के साथ, गुड मैनर के साथ, सम्मान के साथ हम कोई भी बात कहते हैं या कुछ भी बिहेव वैसा करते हैं, वो हमारा फॉर्मल बिहेव होता है या फॉर्मल बातें होती है या फॉर्मल तरीके होते हैं या फॉर्मल सेंटेंसेस होते हैं। लेकिन ठीक इसके अपोजिट दूसरी तरफ देखा जाए इनफॉर्मल, तो इसमें कोई रिस्पेक्ट नहीं होती है, इसमें कोई गुड मैनर नहीं होता है। ये अपने से दो, अपने से छोटों के साथ, दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ, या जिनसे हमारा रिश्ता काफ़ी नज़दीक है, काफ़ी निकट है, क्लोज़ है, उन लोगों के साथ हम इनफॉर्मली बात करते हैं या इनफॉर्मल शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। सो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि भाई जब कोई आपको थैंक्स या थैंक यू कह रहा हो तो वो व्यक्ति कैसा है, उम्र में आपसे बड़ा तो नहीं, सम्मानीय आदरणीय तो नहीं, या फिर कहीं अपरिचित तो नहीं, अननोन तो नहीं। तो इन सभी, है ना, इन सभी कन्फ्यूजनों का आज मैं सॉल्यूशन लेकर के आया हूँ आप लोगों के लिए। आपका मन करता है जहाँ भी जो भी बोल देते हो, बहुत सारे स्टूडेंट्स को मैं देखता हूँ कि वैसे तो most of the students your welcome या वेलकम कह दिया करते हैं थैंक यू के जवाब में, लेकिन सिर्फ यही पर्याप्त नहीं है, मैं आपको कुछ नए नए चीज़ें भी बताता हूँ। तो पहली चीज़ कि किसी भी व्यक्ति के द्वारा जब आपको, है ना, थैंक्स बोला जाए या थैंक यू बोला जाए, थैंक यू वेरी मच बोला जाए, है ना, तो आप उसके रिप्लाई में क्या-क्या कहोगे, पहले इसको मैं बता देता हूँ। सबसे पहले एक तरफ इनफॉर्मल को कर लेते हैं। इनफॉर्मल के रूप में वेलकम आता है, योर वेलकम आता है, इट्स माई प्लेजर आता है। और भी वर्ड्स हैं, लेकिन यही तीन के तीन मुझे बहुत अच्छे शब्द लगते हैं और ज़्यादा प्रीवेलेंट भी हैं, ज़्यादा फेमस भी हैं। और इसके ठीक अपोजिट साइड में मैं रख देता हूँ इनफॉर्मल हेल्पिंग वर्ब्स को, जैसे कि इट्स ओके हुआ, डेट्स ओके हुआ, या फिर डेट्स ऑल राइट हुआ, या डेट्स ओके हुआ। इस तरीके के जो शब्द हैं वो इनफॉर्मली इस्तेमाल किए जाते हैं। यानी जब कभी भी आपको कोई आपसे जो जूनियर हो, आपसे छोटा हो, या आपसे जूनियर नहीं भी हो, सीनियर हो, लेकिन आपके दोस्त जैसा हो, उसके साथ आपका रिश्ता बहुत ही निकट हो, है ना, आप इनफॉर्मली उससे बिहेव करते हो या बात करते हो, तो वैसे लोगों के साथ आप इट्स ओके कह सकते हो, डेट्स ओके कह सकते हो, इट्स ऑल राइट कह सकते हो, डेट्स ऑल राइट कह सकते हो। लेकिन याद रहे कि आप जब कभी भी आपसे कोई बड़ा हो, सम्मानीय हो, आदरणीय हो, आपसे स्टेटस में, आपसे एज में, या आप उनसे ज़्यादा वाकिफ़ ना हो, उतने परिचित ना हो, तब आपको ये इट्स ओके नहीं कहना है। लेकिन बहुत सारे बच्चे ये भूल कर बैठते हैं और इट्स ओके बोल दिया करते हैं, क्योंकि वो फिल्मों में सुनते हैं कि बहुत ज़्यादा इट्स ओके चला करता है या डेट्स ओके चला करता है, तो उनको लगता है कि यार फॉर्मल इनफॉर्मल क्या देखना है, चलो जिसको जहाँ मन करता है वैसे रिप्लाई कर देते हैं। नहीं दोस्त, पढ़े लिखे लोगों के बीच में आप इंसल्ट हो सकते हो, या ये समझा जा सकता है कि आपको अंग्रेजी की उतनी अच्छी नॉलेज नहीं है, तभी तो आपने इनफॉर्मल वर्ड का इस्तेमाल किया, वो भी आदरणीय, सम्मानीय, रिस्पेक्टेबल लोगों के बीच। सो आपको बचना है। चलो मान लो फिर से एक बार मैं आपको बता दूँ कि अगर कोई भी आपका दोस्त या आपसे कोई उम्र में छोटा हो या थोड़ा बहुत बड़ा भी हो, लेकिन दोस्त जैसा हो, उससे आपका रिलेशन काफ़ी नियर हो, काफ़ी निकट हो, तो थैंक यू के जवाब में आप it's okay, that's okay, it's all right, that's all right बोल सकते हो। लेकिन जब कोई व्यक्ति आपसे उम्र में बड़ा हो, स्टेटस में बड़ा हो, या फिर आदरणीय सम्मानीय व्यक्ति हो, रिस्पेक्टेबल व्यक्ति हो, या जो कोई भी आपसे छोटा नहीं भी हो, है ना, लेकिन वो आपसे वाकिफ़ नहीं हो, आपसे परिचित नहीं हो, तो क्या आप उसके साथ मिसबिहेव कर सकते हो? क्या आप उसके साथ वो स्थानीय भाषा में कहते हैं रेतोकार कर सकते हो क्या? नहीं ना, तुमसे नहीं बात कर सकते, तू से भी बात नहीं कर सकते, आपसे बात करते हो। तो छोटों के साथ भी वैसी सिचुएशन में आपको वेलकम, योर वेलकम या इट्स माई प्लेजर कहना चाहिए। ये जो वेलकम है ना और यू आर वेलकम, तो यू आर वेलकम को शॉर्ट बना करके योर बना दिया गया है, यानी वाई ओ यू फिर अपॉस्ट्रोफी आर ई, यानी यू आर का शॉर्ट फॉर्म होता है your, Y O U apostrophe R E your, और फिर वेलकम बोल सकते हो। यानी मैंने आपकी बातों का, आपके थैंक्स का, आपके धन्यवाद का मैंने स्वागत किया। ओके, इसकी हिंदी कुछ ऐसी आती है। तो आप वहाँ पर वेलकम या योर वेलकम कह सकते हो, लेकिन ये तो बहुत ही ज़्यादा घिस चुका है, बहुत ही ज़्यादा लोगों के द्वारा बोला जा चुका है। मैं आपको बताता हूँ एक बहुत ही सुंदर फॉर्मल वर्ड है, वो है it's my pleasure. It's my pleasure का मतलब है इसमें मेरी खुशी। अगर मैंने आपकी मदद की, मैंने आपको सपोर्ट किया या मैंने आपका साथ दिया, तो मैं लकी हूँ, मैं खुशनसीब हूँ जो मुझे आपका काम करने का अवसर प्रदान हुआ या मैं आपकी मदद कर सका, इस पे तो मेरी खुशी है। मैंने आपकी मदद की, इसमें मेरी, मुझे आपकी मदद करते हुए बड़ी खुशी मिली। ऐसे सेंस को दिखाने के लिए आप इट्स माई प्लेजर कहते हो और ये एक फॉर्मल वर्ड है। और मैं आपको बता दूँ कि फॉर्मल जो वर्ड्स होते हैं वो आप किसी के भी साथ इस्तेमाल कर सकते हो, छोटा हो, बड़ा हो, नाटा हो, मोटा हो, सम्मानीय हो, असम्मानीय हो, रेस्पेक्टेबल हो या डिसरिस्पेक्टेबल हो, जो भी हो सबके साथ आप कर सकते हो। लेकिन इनफॉर्मल शब्दों का इस्तेमाल आप सबके साथ नहीं कर सकते हो। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है और आगे से आप अपना इंप्रेशन थोड़ा सा डिफरेंट जमाओ ना यार, वैसे शब्द उतना यूज़ मत किया करो जो कि ज़्यादातर लोग यूज़ किया करते हैं, क्योंकि जो लोग यूज़ किया करते हैं वो तो सबको पता है। थोड़ा सा हटकर बोलोगे, अलग बोलोगे तो अपना एक अलग इंप्रेशन जमेगा, अपनी एक नई पहचान बना सकोगे लोगों के बीच। और हाईली एजुकेटेड लोगों के बीच बोलोगे तो उसकी बात ही अलग है, तब तो आप अपना इंप्रेशन और भी बेहतर तरीके से वहाँ पर जमा सकते हो।
सो, आगे से आपको याद रखना है कि अपने ज़ुबान पे वेलकम योर वेलकम को थोड़ी देर के लिए हटा लो और इट्स माई प्लेज़र कहने की आदत डालो, या इट्स अगर आप नहीं कहना चाहते हो तो सिर्फ माई प्लेज़र भी कह सकते हो। ओके, और भी बहुत सी बातें हैं थैंक यू को लेकर के, ऐसे जो भी वर्ड्स होते हैं, excuse me, thank you, best of luck, all the best, welcome, oh my god, wow, इस तरीके के जो भी वर्ड्स होते हैं मैं उन सभी वर्ड्सों को आपको बताऊंगा छोटी छोटी सी वीडियो में, है ना। और वैसे तो मैंने ग्रीटिंग्स पर भी दो वीडियो बनाई है, good morning, good afternoon, good evening, good noon, good night जैसे शब्दों का यूज़ कब करना है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो उन वीडियोज़ को भी आप देख सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में उन वीडियोज़ को दे दूँगा। और अब ज़्यादा कुछ आपको नहीं कहना चाहूँगा, बस जो कि मैं बार बार बोला करता हूँ कि कभी भी अपना इम्प्रेशन बाकी लोगों से थोड़ा सा डिफरेंट जमाने की कोशिश करो, क्योंकि ये ज़माना मॉडर्न हो गया है यार, है ना, टेक्नोलॉजी का ज़माना है, है ना। और टेक्नोलॉजी को छोड़ करके देखा जाए तो सभी के सभी लोग मॉडर्न हो गए हैं, सब लोग कुछ नया करना चाहते हैं, है ना, कुछ अलग करना चाहते हैं। आप भी कुछ अलग करो और thanks और थैंक यू के रिप्लाई में आप इन शब्दों का इस्तेमाल करना, जिनमें से प्रमुख जो था वो था इट्स माई प्लेज़र या माई प्लेज़र, जो कि मैंने बताया। आप यूज़ करके देखना, वाकई में आप अपना इंप्रेशन बाकी लोगों से थोड़ा हटकर जमाओगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर अच्छी लगे तो आप अपने दोस्तों के बीच शेयर कर सकते हो, ताकि उन लोगों को भी इन बातों की जानकारी हो जाए और वो लोग भी अपनी एक छोटी सी एक अलग सी पहचान क्रिएट कर सकें और अपनी अंग्रेज़ी को और भी ज़्यादा इम्प्रूव कर सकें। अगर आपको मेरे पढ़ाने के तरीके या मेरी पढ़ाने की शैली अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल Miracle Unique classes को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि मैं वैसी वीडियो ज़्यादा बनाया करता हूँ जो बाकी लोगों के द्वारा उतनी नहीं बनाई जाती हो। मैं ज़्यादा कोशिश करता हूँ कि मैं वैसी ही कंटेंट्स अपने अपने चैनल पर दूँ जो कि बाकी लोगों के द्वारा थोड़े कम बनाए जाते हों। ऐसा तो नहीं है कि नहीं बनाए जाते हों, बनाए जाते हों, लेकिन उन लोगों से थोड़ा डिफरेंट, उन लोगों से थोड़ा एडवांस और उन लोगों से थोड़ा सा अलग, क्योंकि मेरी ज़िंदगी का एक ही पर्पस है, बाकी लोगों से डिफरेंट करना, बाकी लोगों से अलग करना। तो फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दो दिन बाद। तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। Bye bye, take care of yourself.